WhatsApp का सबसे अवेटेड अपडेट था Dark Mode WhatsApp users बहुत वक्त से Dark Mode के आने का इंतजार कर रहे थे Beta version के बाद WhatsApp अब इसे Android और iOS users के लिए भी ले आया है आज के इस Tech Talk में हम आपको दिखाएंगे कि कैसा है WhatsApp का नया Dark Mode आप अपने फोन में इसे कैसे अक्तिवेट कर सकते हैं और साथ ही आपको बताएंगे WhatsApp में आने वाले एक नए फीचर के बारे में जो की काफी important साबित हो सकता है तो चलिए बिना किसी देर के देखते हैं कैसा है Dark Mode जिसका सब को बहुत बेसबरी से इंतजार था फिलहाल स्क्रीन पर आप WhatsApp का Default Mode देख रहे हैं WhatsApp डाक मोड लाने के लिए हमें सेटिंग्स में जाना होगा जहां चैट्स पर जाकर डिस्प्ले के नीचे थीम पर क्लिक करना होगा यहां आपको तीन मोड दिखेंगे सिस्टम डिफॉल्ट लाइट और डाक डाक पर क्लिक करिए प्रेस ओके एंड देर यू गो यह रहा WhatsApp का डाक मोड सबसे पहले बात करते हैं कलर के बारे में यहां WhatsApp का डिफॉल्ट अक्सेंट कलर है ग्रीन टेक्स वाइट कलर में है और बैक्राउंड कलर वाइट की जगह डाक ग्रीन या नेवी ग्रीन है अब एक बार देख लेते हैं कि चैट पर विजुली क्या फर्क देखने को मिलेगा तो चैट पर टेक्स एक नेवी ग्रीन बैक्राउंड पर आएगा और चैट बैक्राउंड पर भी वही डूदल्ल् Wealth वाला बैक्राउंड है डाक ग्रीन कलर में ही Screen पर आप default mode और dark mode का comparison भी देख सकते हैं यहां आपको black background नहीं मिल रहा है It is more of a navy green color जो कुछ लोगों के लिए disappointing भी हो सकता है लोगों को dark mode चाहिए क्योंकि रात में कोई भी app या website चलाते वक dark mode एक comfortable option बन जाता है काफी लोगों को यह बहुत नया और interesting भी लगता है और आपको dark mode में phone brightness ज्यादा रखने की जरूरत नहीं पड़ती जिससे phone की battery भी बचती है पिछले साल Twitter और YouTube दोनों ही अपने website और mobile app पर dark mode ले आए थे और जल्द ही यह Facebook के platform पर भी देखने को मिलेगा अब बात करते हैं WhatsApp के एक और नए feature की तो इस platform पर आपको जो नया option मिलने वाला है वो है अपने chat backup को password से protect करने का जी, WhatsApp फिलहाल इसे test कर रहा है जिसकी वजह से यह फिलहाल WhatsApp beta के latest version पर available है इसमें आपको अपने chat backup पर password लगाने का option मिलेगा आप मेंसे बहुत लोगों के मन में सवाल होगा कि यह जरूरी क्यूं है तो यह जरूरी इसलिए है क्यूंकि आपका Google Drive या iCloud में backup किया हुआ chat data encrypted नहीं होता मतलब वो पूरी तरह से सुरक्षित या secure नहीं होता और ऐसे में आपका chat data backup काफी vulnerable भी बन जाता है hack करने के आपके data को आपके बिना जानकारी के export करने के chances होते हैं इसलिए अगर आपके chat backup पर password protection लगने से आपका data और secure हो सकता है तो यह थी WhatsApp के बारे में एक वीडियो क्या आपको WhatsApp का dark mode पसंद आया आप क्या prefer करते हैं default mode या dark mode हमें हमारे comment section में जरूर बताएं आपके जरूएंगे